हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस यूट्यूब चैनल में जिसका नाम है एसोल सॉल्यूशन। मैं चंदन कुमार हाजिर हूँ आप सभी के सामने अपनी एक और नई वीडियो के साथ। सो गाइस, आज की इस नई वीडियो में हम बात करने वाले हैं उन सभी स्टूडेंट्स के लिए जो MPS कोर्स के स्टूडेंट्स हैं और वो रिसेंटली जनवरी 2024 में MPS कोर्स में एनरोल हुए हैं। फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स हैं और वो अपने असाइनमेंट्स की तलाश कर रहे हैं। मैं बता दूं आप सभी के लिए जो ये असाइनमेंट आप देख सकते हैं आप सभी के लिए आ चुका है, आप इसे हमारे टेलीग्राम ग्रुप से प्राप्त कर सकते हैं। बाकी इसका आंसर आपको क्या लिखना है, कैसे लिखना है, यहाँ पर हम बात करने वाले हैं। सबसे पहली बात तो आप अपने आंसर्स को जो है वो पेजेस के अंदर लिखेंगे। आप पेजेस के अंदर अपने आंसर्स को लिखेंगे ताकि आप लोग अपने क्या करें, अलग-अलग सब्जेक्ट के लिए अलग-अलग फाइल बनाएं। और या फिर आप ऐसे भी कर सकते हो कि एक अगर आपके टीचर से आपके कॉलेज के अंदर बात हो रखी है जहाँ पर भी आपको जमा करना है तो आप एक ही फाइल के अंदर, ऑफिस फाइल के अंदर तीनों कर सकते हैं। लेकिन प्रेफर यही रहेगा कि आप अलग-अलग सब्जेक्ट का अलग-अलग असाइनमेंट बनाएं। तो यहाँ पर जैसे कि आप लोगों के चार सब्जेक्ट हैं और इस वीडियो के अंदर हम आप सभी के M P S zero zero one का जो फर्स्ट क्वेश्चन है इसको लेकर आए और हम बताएंगे कैसे कैसे आपको असाइनमेंट बनाना है। तो सबसे पहली बात आप ये असाइनमेंट देख सकते हैं, ये इंग्लिश मीडियम वाले बच्चों के लिए भी और हिंदी मीडियम वाले बच्चों के लिए भी है। तो सबसे पहले आपको करना क्या होगा कि आप लोगों के सामने ये असाइनमेंट है जो कि जुलाई 2023 के बच्चे और जो जनवरी 2024 के बच्चे, इन दोनों के लिए था। आपको अपने असाइनमेंट कब तक जमा करने हैं, तो यहाँ पर आप सभी के लिए जो गाइडलाइंस आई है उसके अकॉर्डिंग जो जुलाई सेशन के बच्चे आएंगे उनको 31 मार्च 2024 तक जमा करना था और जो जनवरी के जो बच्चे आएंगे उनको 30 सितंबर तक जमा करना है। जमा करने का मतलब ये है कि आप सभी को अपने जो भी स्टडी सेंटर है वहाँ पर आप जाकर जमा कर सकते हैं। कई स्टडी सेंटर ऐसे हैं जो ऑनलाइन असाइनमेंट लेते हैं, तो आप इस चीज़ का भी ध्यान दें। अच्छा, इसके बाद में देखोगे आपको करना क्या होगा, आपको ये जो असाइनमेंट है जैसे आप देख रहे हो यहाँ पर M P S zero zero one, इसका जो आपके चार M P S zero zero one, zero zero two, zero zero three और ज़ीरो ज़ीरो फोर, ऐसे आपके पास में चार सब्जेक्ट होते हैं फर्स्ट ईयर में। आपको क्या करना है, इन चारों पेज का आपको पहली बात तो प्रिंट आउट लेना पड़ेगा और प्रिंट आउट लेने के बाद में सबसे फर्स्ट पे तो आप लोगों का आपका नाम आएगा, जो कि मैं बताऊंगा एक पूरी की पूरा फोटोकॉपी वाला पेज होगा, वो मैं आपको टेलीग्राम पे अवेलेबल करा दूंगा। वहाँ पर आपको कुछ डिटेल भरनी होगी। पहला पेज तो आपका वो होगा, दूसरा पेज में आपको डायरेक्टली क्या करना है, क्वेश्चन, ये वाला क्वेश्चन पेपर आपको उसके अंदर जमा करना होगा। जैसे इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं आप सभी के लिए समकालीन राजनीति सिद्धांत पर लेख, इसके बारे में बात करने वाले हैं। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ये फर्स्ट क्वेश्चन है और ये सेम क्वेश्चन अगर आप देखोगे तो आपको ये इंग्लिश मीडियम में भी मिल जाएगा। यहाँ पर तो इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे वो इंग्लिश मीडियम में इसको देख सकते हैं, write a note on contemporary political theory. तो इसके अंदर आप सभी को फर्स्ट क्वेश्चन इसको कैसे करना है, तो यहाँ पर आप देखेंगे।
तो ये आपके सामने पूरा का पूरा पीडीएफ है। अब यहाँ पर क्वेश्चन क्या पूछा गया आपसे, समकालीन। समकालीन का मतलब होता है वर्तमान समय में राजनीतिक सिद्धांत जो है इस पर लेख लिखना है। तो वर्तमान समय में इसकी वैल्यू है या नहीं है, ये क्वेश्चन बेसिकली ये है। तो यहाँ पर आप इसका आंसर लिख सकते हो। जैसे यहाँ पर क्वेश्चन में आपको आंसर में ये बताना होगा कि जैसे राजनीतिक विद्वान जो है वो आज भी राजनीतिक सिद्धांत को बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण मानते हैं, क्योंकि जो राजनीतिक सिद्धांत है वो हमें हमारी जो शासन व्यवस्था चलाने उसमें भी मदद करता है। कई बार राजनीति से जुड़ी हुई कई सारी हमारे सामने समस्या निकल के आ जाती है, तो उन समस्याओं का समाधान निकालने में भी काफ़ी हद तक क्या करता है। आप सभी को याद रखना है। सबसे पहली बात तो वर्तमान समय में इसकी प्रासंगिकता है या वर्तमान समय में क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है समकालीन राजनीतिक सिद्धांत पर लेख लीजिए। यहाँ पर आप समकालीन राजनीतिक से इसको हेडिंग बना सकते हैं, समकालीन राजनीतिक पर लेख जो कि निम्नलिखित है। आप यहाँ से लिखना शुरू करेंगे, यूनानी दार्शनिक, भारतीय चिंतक, उदारवादी, मार्क्सवादी, व्यवहारवादी अनेक विद्वानों ने अपने अपने जो है सिद्धांतों को प्रस्तुत किया है और अपने सिद्धांतों को महत्वपूर्ण बताया है अलग-अलग समय में कि हमारा सिद्धांत आज के समाज में क्यों इतना इम्पोर्टेंट है। तो यहाँ पर सबसे पहली बात, अगर हमें वर्तमान समय में राजनीतिक से जुड़ी हुई अगर हमें कोई शब्द है उसका मीनिंग जानना हो तो उसको जानने के लिए हम राजनीतिक अलग-अलग सिद्धांतों को पढ़ते हैं ताकि वहाँ से हमें सारी की सारी जानकारी मिले। आप क्या करेंगे, ये फर्स्ट पॉइंट आप इसी तरीके से एज इट इज़ लिखेंगे। राजनीतिक विचारकों को चाहिए कि लोकतंत्र, स्वतंत्रता, समानता, न्याय जैसे मूल्यों की रक्षा करें, यानी ये सब जो विषय है इन सभी के बारे में अच्छे तरीके से ज्ञान दें। और यह ज़रूरी है कि राजनीति की जो अवधारणा है वो हमारे दिमाग में पढ़ने के बाद में, या कोई भी चीज़ हम जैसे लोकतंत्र आपने अभी पढ़ना है, आपने पढ़ा नहीं, आपको समानता पढ़ना है, आपको स्वतंत्रता पढ़ना है, आपको न्याय पढ़ना है, तो जब आप उन सिद्धांतों को पढ़ें तो उन विषयों जैसे समानता का है, स्वतंत्रता का है, न्याय का है, उसके जो अर्थ हैं वो आप लोगों को डायरेक्टली आपके मस्तिष्क में क्लियर हो जाए, आपके दिमाग में क्लियर हो जाए। तो ये आपको ध्यान रखना है कि हमें स्पष्ट रूप से विश्लेषण करना आसान हो जाता है। इसीलिए राजनीतिक परिभाषाओं को समझने के लिए, राजनीति से जुड़ी हुई ज्ञान को हासिल करने के लिए हमें राजनीतिक सिद्धांत का अध्ययन हम करते हैं और हमें ज़रूरत भी पड़ती है। यहाँ पर लिखा भी हुआ है कि अलग-अलग अवधारणाओं के विकास कैसे हुआ, उसका अर्थ समझने में हमें सहायता मिलती है। एशिया, अफ्रीका, यूरोप, दक्षिण अमेरिका में बहुत सारे देशों में आप सभी ने देखा, इन देशों में पहले राजतंत्र था और किस तरीके से वहाँ पर लोकतंत्र स्थापित हुआ है, कई देशों में आज भी नहीं हुआ है। तो ये हमें धीरे-धीरे अलग-अलग जब हम राजनीतिक सिद्धांतों को पढ़ते हैं तो हमें पता चल जाता।
अगला क्वेश्चन है, अगला पॉइंट आप इसको एज इट इज़ लिख सकते हो, जिसमें आपसे ये लिखा गया है इसमें भाई ऐतिहासिक तुलना को समझने में, जैसे फॉर एग्जांपल आज जो है वो आज के हिसाब से कोई सिद्धांत ज़्यादा प्रासंगिक हो गया है, आज से पहले कुछ सिद्धांत ऐसे थे जो और अधिक प्रासंगिक हो गए। जैसे फॉर एग्जांपल के तौर पे अगर वर्तमान समय में देखें तो अगर आप देखोगे तो लोकतंत्र को बेहतर माना गया है, लेकिन एक समय ऐसा था लोकतंत्र को अच्छा शासन नहीं माना जाता था। तो हम ये देखते हैं कि भाई किस तरीके से आप पूरा पॉइंट एज इट इज़ इस तरीके से लिखेंगे कि राजनीतिक लक्ष्यों को ऐतिहासिक सामग्री हमें क्या मिलती है कि भाई हम राजनीति का देखते हैं किस प्रकार से हमारा विकास हुआ है और अलग-अलग सिद्धांतों में अलग-अलग तरह की सामग्री मिल जाती है और उन सामग्री का जब हम उपयोग करते हैं तो हम एक छात्र के होने के नाते सारी की सारी जो जानकारी है वो क्या हो जाती है, प्राप्त हो जाती है। आपको याद रखना है राजनीतिक छात्र होने के नाते हम क्या करते हैं, अलग-अलग तरह के सिद्धांतों को पढ़ते हैं। वो हमारे सामाजिक सिद्धांत हो सकते हैं, सांस्कृतिक सिद्धांत, राजनीति से जुड़े हुए सिद्धांत, जो हमें अपने समय का जो है जानकारी देने में काफ़ी हद तक भूमिका निभाते हैं। ध्यान रखना है आपसे। जैसे हम ये भी देख सकते हैं कि विभिन्न देशों में लोकतंत्र किस प्रकार से मजबूत हुआ, अलग-अलग देशों में आपने देखा जाति के हिसाब से, लिंग के हिसाब से, रंग के हिसाब से भेदभाव होता था, वो भेदभाव कैसे कैसे धीरे धीरे समाप्त होता जा रहा है। अब ये सब चीज़ें अगर जानना तो आपको राजनीतिक सिद्धांत पढ़ना पड़ेगा। थर्ड पॉइंट है, आप लोगों के मन में जो है अलग-अलग बात को लेकर अलग-अलग धारणाएं, जैसे एक समानता बढ़े। तो अगर आप देखोगे जनरली समानता शब्द है तो आपके मन में एक सवाल आएगा, समानता, मैं आपसे पूछूंगा कि समानता किसे कहते हैं, तो 80% बच्चे जो है वो एक ही बात का उत्तर देंगे, बोलेंगे ये सभी लोगों के साथ एक जैसा व्यवहार करना जो है वो समानता कहलाता है। लेकिन ये परंतु गलत अवधारणा होती है, हम सभी लोगों के साथ एक जैसा व्यवहार नहीं कर सकते। सभी लोगों के साथ एक जैसा व्यवहार करना असमानता होती है। तो आप बोलोगे ऐसा क्यों, समानता तो हमने ऐसा पढ़ा नहीं, परंतु यहाँ पर आपको इस कॉन्सेप्ट को भी समझना है। का मतलब होता क्या है? समानता का मतलब सिंपल सा होता है कि एक जैसे लोगों के साथ एक जैसा व्यवहार करना। अगर कोई बच्चा फोर्थ क्लास का और कोई बच्चा एट्थ क्लास का है, अगर मैं दोनों के साथ एक जैसा व्यवहार करूं और दोनों के लिए एक जैसा स्टैंडर्ड का एग्जाम बना दूं, तो वहाँ पर अगर आप देखोगे तो बच्चे के जो फोर्थ क्लास का बच्चा है वो उत्तर देने में असमर्थ होगा। कुछ बच्चे हो सकते हैं समर्थ हो जाए, लेकिन अधिकतर बच्चे जो होंगे वो असमर्थ होंगे। जो बच्चे असमर्थ होंगे तो हम, हम क्या करेंगे, एक जैसे लोगों के साथ एक जैसा व्यवहार, क्लास एट्थ के बच्चों के साथ क्लास एट्थ का पेपर बनाया जाए ताकि वो एट्थ का एग्जाम अच्छे से कर सकें, फोर्थ क्लास के बच्चों के लिए फोर्थ। फॉर एग्जाम्पल एक और एग्जाम्पल देते हैं, एक बूढ़ा व्यक्ति है, उसकी जो डाइट है, उसकी जो मेडिसिन है, और एक स्वस्थ व्यक्ति है उसकी जो डाइट्स है उसमें क्या होता है। आप इस तरीके से इस वाले कॉन्सेप्ट को भी अच्छे तरीके से समझ जरूर समझें।
राजनीतिक सिद्धांत जब हम पढ़ते हैं तो हमारे दृष्टिकोण भी उदार बनता है। अब आपके मन में आएगा दृष्टिकोण उदार बनता है, कैसे उदार बनता है हमारा दृष्टिकोण? जैसे राजनीतिक सिद्धांत को हम पढ़ते हैं तो हमारे मन में कई टॉपिक्स को लेकर हमें ऐसा लगता है कि लोकतंत्र बहुत ज़्यादा अच्छा है या लोकतंत्र बहुत बुरा है। लेकिन जब हम राजनीतिक सिद्धांत को पढ़ते हैं तो हमें अलग अलग विद्वानों के अलग अलग विचारों से हमें जानकारी मिलती है, जिसमें पता चलता है कि हर एक चीज़ की कुछ अच्छाइयाँ होती हैं, कुछ कमियाँ होती हैं। तो उनको पढ़ के हम अच्छे तरीके से क्या कर पाते हैं, चीज़ों को समझ पाते हैं। ये भी आप सभी को याद रखना है कि राजनीतिक सिद्धांत जो है वो अलग अलग सिद्धांत हम पढ़ने से हमारे दृष्टिकोण भी उदार बनते हैं। जैसे कई लोग ऐसे होते हैं जो कहते हैं कि नहीं लोकतंत्र अच्छा होता है, लेकिन कई लोगों का मानना है कि लोकतंत्र इतना ज़्यादा अच्छा नहीं होता, लोकतंत्र से अच्छा तानाशाही होती है। कई लोग कहते हैं तानाशाही नहीं, राजतंत्र मानते। शांति स्थापित करने के लिए भी हमें राजनीतिक सिद्धांत पढ़ना पड़ता है। राजनीतिक सिद्धांत हम इसलिए आज के ज़माने में पढ़ते हैं कि कई बार राजनीतिक विवाद खड़े हो जाते हैं, राजनीति के जो ज्ञाता आएँगे उनके बीच में वाद विवाद खड़ा हो जाता है। तो उन वाद विवादों से निपटने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, हमें अलग अलग तरीके के सिद्धांत पढ़ने पड़ते हैं। कई बार हमारे सामने राजनीति की दुविधा उत्पन्न हो जाती है कि ऐसी परिस्थिति बनी है तो हमें क्या करना चाहिए, तो हम राजनीतिक सिद्धांत ही। बाकी के जो ये पॉइंट्स हैं ये भी पॉइंट्स आप एज इट इज़ इसके अंदर देख के लिख लेंगे और यहाँ तक ही आपका आंसर है, ये आपका आंसर इसके अंदर खत्म। आप देखेंगे आपका जो आंसर है वो लगभग क्या लिखा है, पाँच शब्दों में। बीस अंक का एक क्वेश्चन है तो आप लोगों को ज़्यादा भी नहीं लिखना। बाकी अगला जो देखो आपको एक असाइनमेंट के अंदर देखो लिखा है, पहले डायरेक्टली पाँच प्रश्न करना है। पहला प्रश्न मैंने आपको बता दिया और आपको हर एक भाग में से कम से कम दो क्वेश्चन करना है। एक क्वेश्चन इस भाग से कर लिया हमने, हम इसमें से एक क्वेश्चन और करेंगे, मैक्सिमम दो कर सकते हैं। लेकिन अगर इससे हम दो करते हैं और ये तो करवा दिया मैंने आपको, तो इससे केवल दो ही करेंगे हम। तो इसीलिए हमें इस चीज़ का ध्यान रखना है। और बाकी बहुत आसान आसान क्वेश्चन है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, आप इसको एज इट इज़ ऐसे लिख लीजिए क्योंकि आपको जो भी इजीली मिलता है मटेरियल और आपके जो मार्केट में मिलने वाले असाइनमेंट है वो उनसे कहीं ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि उन्होंने IGNOU की बुक से ही कट कॉपी पेस्ट कर दिया होता है और इसमें तो सारे पॉइंटों को अच्छी तरीके से एक्सप्लेन कर रखा है। जितना रेलेवेंट मटेरियल है उतना ही रेलेवेंट इसके अंदर डाला गया है, बाकी इसके अंदर फालतू की बातें नहीं की गई है। बाकी अगर आप चाहते हैं कि आप एग्जाम के टाइम पे भी हमसे प्रिपेयर हो, आप इस वीडियो को लाइक करें, अधिक से अधिक मित्रों तक शेयर करें और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। बाकी मिलते हैं हम आप सभी से अपनी अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।